Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। नीट व जेई postponed की बात हम सबके दिमाग से नहीं निकल रही है, जिसके चलते आप लोगों की स्टडी डिस्टर्ब हो रही है। पढ़ने की बजाय हम बार बार ट्विटर चेक करते हैं कि कहीं postponed की न्यूज़ ही आ जाए। हम सब चाहते हैं कि इस कंडीशन में postponed तो होना ही चाहिए, मगर गवर्नमेंट इस बात को मान ही नहीं रही है। वो तो एग्ज़ाम ली है। अब हमें 100 परसेंट ये मान लेना है कि एग्ज़ाम 13 सितंबर को कंफर्म है। बीच बीच में जो ये postponed की न्यूज़ आती हैं, जैसे कि Supreme court में दोबारा से Petition लगी है, तो इस प्रकार की न्यूज़ अभी आप लोगों को डिस्टर्ब कर रही हैं। ये postponed होना मुश्किल है क्योंकि Supreme court की तरफ से पहले ही डिसीजन आ चुका है और यूजीसी एग्ज़ाम भी Supreme court ने कैंसिल नहीं की है। आपने अभी postponed का ख्याल दिमाग से निकाल देना है और पूरा ध्यान अभी स्टडी पर देना है। अगर कोई इस प्रकार की अपडेट होगी तो हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। अभी admit card भी जारी हो चुके हैं और सिर्फ पंद्रह दिन का समय ही शेष बचा है। इस समय का आपको बिना किसी न्यूज़ की तरफ ध्यान दिए स्टडी करना है। आप इन पंद्रह दिनों में जितना इम्प्रूवमेंट हो सके उतना करने की कोशिश करें ताकि आपको अच्छी गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज मिल सके। आपका ज़्यादा समय नहीं लेते हुए यही बताना चाहता हूँ कि अभी आपको किसी भी postpone news की तरफ ध्यान न देते हुए सिर्फ और सिर्फ अपने स्टडी पर ध्यान देना है। अब ये पंद्रह दिन आप दिन रात एक कर दो, जितना भी पिछले पंद्रह दिन में आप डिस्टर्ब हुए हैं उसको आप कवर कर लो। सब कुछ दिमाग से निकाल कर बस एक ही बात, एक ही एम रखो कि मेरे को तेरह सितंबर को NEET Exam फाइट करना ही है। इंसान चाहे तो क्या नहीं कर सकता है, अगर ठान लिया तो सब कुछ हो सकता है। दूसरी बात यह है कि इन पंद्रह दिन में आपको घर में अपने आप को, अपने आप का पूरा ख्याल रखना होगा। अपना एक अलग से रूम अरेंजमेंट कर लें, ज़्यादा किसी से मिले जुले नहीं, अपने सेहत का ख्याल रखें। अभी बारिश का मौसम है, बीमारियां ज़्यादा होती हैं, आपको एग्ज़ाम तक अपने आप को, अपने आप का बीमारियों से बचाव करके रखना है। तो दोस्तों ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी आपके लिए, छोटी सी मेरे मेरी तरफ से सलाह थी। आप अगर इस सलाह को मानते हैं तो आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा। अगर कोई अपडेट मिलेगी तो मैं आपको इन्फॉर्म कर ही दूंगा। तब तक आप अपने स्टडी का ध्यान रखें, अपने स्टडी में जुट जाएं, अपने सेहत का ध्यान रखें। बस इसी के साथ मैं इस वीडियो को यहीं ख़त्म करता हूं। जय हिंद।